हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे शादियों वाला गाजर का हलवा। सर्दियों में मार्केट में लाल लाल गाजर आ चुकी है और हम सब जानते हैं कि गाजर हमारी आँखों के लिए बहुत ही लाभदायक है, तो सर्दियों में गाजर का हलवा पसंद किया जाता है। तो चलिए इसे देख लेते हैं ये गाजर का हलवा हमने कैसे बनाया है। गाजर का हलवा बनाने के लिए मैंने लिया है आधी कटोरी घी, 15-20 बादाम, 10-12 काजू, एक छोटी कटोरी चीनी। चीनी आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। 5-6 इलायची और थोड़ा सा खोवा मावा और 500 ग्राम गाजर। गाजर को वॉश करके छील लिया है। अब हम इन्हें कद्दूकस कर लेंगे और ये लीजिए, मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है। अब हम काजू को दो हिस्सों में कट कर लेंगे। और बादाम को बारीक कट कर लेना है। काजू बादाम आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब गैस ऑन करेंगे और उस पर पैन रखेंगे। आधी कटोरी घी डालेंगे, लगभग 50 ग्राम, और किसी हुई गाजर को डाल देंगे। इसे घी में मिक्स करके पकाते रहे। अब करीब 6-7 मिनट हो चुके हैं और ये गाजर पककर थोड़ी कम हो गई है। इसे बीच-बीच में चलाते रहे। अब इसे 7-8 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें चीनी ऐड करेंगे। यदि आपको मीठा कम पसंद है तो चीनी कम डालें। अब चीनी को मिक्स करेंगे। चीनी से गाजर सॉफ्ट हो गई है। अब 5 मिनट बाद आधा ग्लास दूध डाल दीजिए। आप चाहे तो बिना दूध के भी बना सकते हैं।
दूध को सूखने तक पकाएं। और करीब चार पाँच मिनट हो चुके हैं और ये दूध सूख चुका है। अब काजू बादाम आधा डाल दीजिए। अभी हम आधे आधे डालेंगे और बाकी हम बचा लेंगे। आधे हम गार्निश के लिए बाद में यूज़ करेंगे। इलायची को हमने दरदरा कूट लिया है, इसे भी डाल देंगे। इसे हमें काफ़ी देर पकाना होता है। इसे स्पैचुला से घुमाते रहिए। घुमा घुमा कर पकाने से ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। और ये देखिए धीरे धीरे ये गाजर का हलवा सॉफ्ट हो रहा है। दो तीन मिनट ढककर पका लेंगे। अब गाजर का हलवा करीब 90 परसेंट पक चुका है। और बाद में बढ़िया सा खोआ डालकर मिक्स करें। यदि आपके पास मावा नहीं है तो ना डालें, वैसे मावे से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। गाजर का हलवा ठंड में खाना चाहिए, यह हमारे शरीर को गर्म रखता है और सर्दी जुकाम भी कम से कम होता है। ये बहुत ही टेस्टी होता है, पौष्टिक होता है, इसे बच्चों को ज़रूर खिलाइए। इससे आँखों की रोशनी बढ़ती है। अब गाजर के हलवे को चार से पाँच दिन फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसे दो तीन मिनट और पकाएंगे। और ये देखिए एकदम शादियों जैसा गाजर का हलवा बनकर तैयार है। तो आप एक बार इसे ठंड में ज़रूर बनाएं। तो यह हमारा विंटर स्पेशल गाजर का हलवा बनकर तैयार है। ठंड का मौसम हो और गाजर का हलवा हो तो बात ही अलग है। आप इसे गरम-गरम सर्व करें, ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है।
हमने जो काजू बादाम बचाए थे उससे गार्निशिंग करेंगे। और थोड़ा सा पिस्ता भी। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching the video.